नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ओमपाल प्रसाद, GNN न्यूज़ में आपका स्वागत है। जैसा कि हर खबर से हम आपको रूबरू कराते आए हैं, वैसे ही आज हम आपको लेकर चलते हैं खास खबर की ओर। इससे पहले हम आपको बता दें, GNN न्यूज़ अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना, बेल आइकन बजाना ना भूलें ताकि हर खबर से आप रह सकें अपडेट। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ओमपाल प्रसाद, GNN न्यूज़ में आपका स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं, हर खबर से हम आपको रूबरू कराते हैं, हर हस्ती से हम आपको मिलाते आए हैं। वैसे ही आज हमारे साथ दिल्ली छतरपुर निवासी विजय कुमार गौतम जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, जो कि हिंदू महासभा के दिल्ली प्रदेश अध्यक्ष हैं, जिन्होंने पूरे दिल्ली एनसीआर में अपने हिंदू महासभा के सभी कार्यकर्ता हर जगह बिठाए हुए हैं, भेजे हुए हैं कार्यकारिणी बनाकर, ताकि वो एक दूसरे से लोगों को एक दूसरे के साथ जोड़ सकें, एक मोतियों की तरह माला को पिरो सकें। आइए हम सीधा संपर्क आपसे करा रहे हैं विजय कुमार गौतम जी का। गौतम जी, बहुत बहुत स्वागत है GNN न्यूज़ में।
नमस्कार जी, नमस्कार।
गौतम जी, बहुत खुशी होती है जब कोई समाज सेवी समाज में उतरता है और मन में एक निश्चय बना लेता है कि मैं अब समाज की सेवा करूंगा और समाज ही मेरा जीवन है और मैं भी समाज को समर्पित हूं। बहुत अच्छा जब लगता है, लेकिन खामियां बहुत सारी आ जाती हैं। कुछ लोग गलतियां निकालते हैं, कुछ लोग बुराइयां करते हैं, लेकिन उन सब से बचकर निकलना कैसे हो पाता है? कैसे आपकी ज़िंदगी में कैसा फील होता है और कितने टाइम से आप समाज की सेवा में हैं?
मैं 2000 से समाज की सेवा कर रहा हूँ और मेरा विचार है कि मैं करता ही रहूँगा। बहुत सारे जीवन में उतार चढ़ाव आए, बहुत से बहुत सारी राजनीतिक पार्टियों में भी गया, पाँच छः पार्टी जो आगे पीछे जाकर एक नया मुकाम मुझे मिला, दिल्ली अध्यक्ष लगा मैं, और संस्थाओं में भी दिल्ली अध्यक्ष हूँ मैं, क्राइम में भी हूँ, कई दफ़ा मैं बैठ के बात हुई लोगों से मेरी। अभी एक टेबल पे बैठा हूँ, अभी तो सब जगह झगड़े चलते हैं, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम रहती है, कभी कोरोना कभी कुछ है, मगर मेरे पास सारी टेबल एक है। मेरे पास कोई मन भेदभाव नहीं है, कोई भी मैं जात पात पे जाने वाला आदमी नहीं हूँ। हिंदू भी भाई है, मुस्लिम भाई है, सिख भी भाई है और ईसाई भी भाई है। मैं सबको साथ अपने साथ लेकर चलना चाहता हूँ। मेरे साथ किसी का कोई मनभेद नहीं है। मैं सबके यहाँ उठता बैठता हूँ, सबके यहाँ जाता हूँ, खाता हूँ, पीता हूँ, बैठता हूँ। मेरे लिए सारे भाई बराबर हैं। कोई मत, जो हिंदुस्तान है, जो हिंदुस्तान में रह रहा है वो हिंदुस्तानी है। हमें किसी से कोई मज़हब से नहीं जाना। अगर उनकी कोई पूजा है, अगर वो बुलाते हैं तो हमें जाना चाहिए, हमें स्वीकार करनी चाहिए। हमें किसी ने भाई ने बुलाया है, हमें उसके आगे हाथ जोड़ने चाहिए जाकर। मैं सबको ये कहता हूँ कि भाई हम सब लोग एक हैं, एक ही बन के रहें।
विजय जी, बहुत उच्च विचार आपके, दिल बाग बाग हो जाता है जब इन शब्दों को सुना जाता है। हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सब हैं भाई भाई। आप सभी को साथ लेकर चल रहे हैं, बड़ी खुशी होती है इन बातों को जानकर। लेकिन अब परिस्थितियां ज़माने में डिजिटल तरीके से आ चुकी हैं, लोग ज़्यादा एक्स, एक्सपर्ट भी हो गए हैं, तेज़ भी हो गए हैं, मोबाइल, टेलीफोन या कंप्यूटर की बात करें उस दुनिया के हो गए हैं। इस दुनिया में जब चलकर कोरोना काल अभी घटा है, लॉकडाउन के बाद अनलॉक लगा है, ऐसी पोजीशन आ चुकी है कि एक दूसरे आदमी से कहीं ना कहीं एक दूसरा आदमी कतरा रहा है। ऐसे में समाज की सेवा करने में आपको क्या परेशानियां सामने आ रही हैं और क्या अच्छाइयां आपके सामने हैं?
ऐसी तो कोई खा, खास परेशानी सामने नहीं आई। जो भी सामने आया हमने राशन वितरण किया, गरीब भी थे उसमें, बहुत सारे गरीब थे, हमें कोई मतलब नहीं था हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई, हमें किसी से कोई मतलब नहीं था। हम तो समाज सेवा कर रहे थे, हम समाज सेवा के लिए ही बने हुए हैं और समाज सेवा राष्ट्र करता रहूँगा मैं।
अगर लोग आपका सपोर्ट करते हैं, जनता आपके साथ होती है, सभी मजहब के लोग आपका पूरा सपोर्ट करके आपको कहीं ना कहीं नेता की श्रेणी में चुन लेती है, तो आप उनके लिए क्या करेंगे? आपकी भावनाएं क्या हैं, अंदर से आपकी सोच क्या है, उनको क्या देंगे आप?
अभी मैं कुछ भी नहीं हूँ, बस एक स्टेट प्रेसिडेंट हूँ दिल्ली का। मैंने काफ़ी शादियाँ भी कराई गरीब लड़कियों की। जीने मरने में भी सबसे पहले पहुँचता हूँ मैं। जैसे किसी को कोई मकान बनाता है, एम सी डी आके तंग करती है, पुलिस तंग करती है, उनकी भी जाके मदद करता हूँ मैं। मैं तो जो उतना मेरे से हो सकता है उतना करता हूँ। बाकी अगर मैं कभी ऐसा सौभाग्य मेरा हुआ, सारे मजहबों ने मुझे एक साथ एक टेबल पर बैठाया, तो उनके लिए दिल से काम करूँगा। अभी तो मैं कुछ भी नहीं कर पाया, आगे बहुत अच्छा करूँगा।
कुछ सपने होते हैं जीवन में, कुछ आशाएं होती हैं। कहते हैं भावना में भाव है और भव से बेड़ा पार है। तो ऐसी भावनाएं कुछ मन में होंगी आपके कि पहले मैं समाज और फिर देश, किस तरीके से सुधार करेंगे?
पहले समाज है जी, फिर देश है। समाज के साथ जुड़ के काम करना पड़ता है। मोहल्ला भी समाज ही एक तरह से। मोहल्ले में कुछ उन्नीस बीस कोई बात हो जाए, सबसे पहले मोहल्ला ही काम आता है, पड़ोसी काम आता है। समाज तो बहुत बाद में आता है, रिश्तेदार बहुत बाद में आएंगे, पहले पड़ोसी काम आते हैं। तो हमारा फ़र्ज़ बनता है, सब सब भाइयों से मैं ये कहना चाहता हूँ, मज़हब की तरफ मत जाओ। ये मत देखो उसकी मस्जिद टूट गई, मत देखो उसका गुरुद्वारा टूटा है, मत देखो कि उसकी मंदिर टूटा है, ये मत देखो कि उसका ईसाई धर्म टूट रहा है। हम सब एक हैं। लोग आप भड़काते हैं, कोशिश करते हैं भड़काने की, प्लीज़ उसके उन बातों में ना जाएं। हम सब एक टेबल पे आएँ, हम सब भाई हैं आपस में।
विजय कुमार जी, दर्शक बहुत मुझे उम्मीद है कि प्रसन्न हैं आपकी बातों से और खुशी हो रही है उनको देख करके। विजय कुमार गौतम बड़े ही मन भाने वाले हैं और समाज को अपनी तरफ आकर्षित करने वाले हैं। अब दर्शकों को ये और बता दीजिए कि कितना समय से आपने शुरुआत की थी और उस समय क्या अड़चन आई थी समाज की सेवा करते हुए, और आज हिंदू महासभा के आप दिल्ली प्रदेश अध्यक्ष हैं, इस पद तक आने में आपको क्या-क्या परेशानियां झेलनी पड़ी और क्या-क्या आपको सहूलियत मिली?
सबसे पहले जब मैं राजनीति में आया था, नेशनल पैंथर पार्टी होती थी भीम सिंह जी की, जम्मू कश्मीर वाले थे, उनकी पार्टी में लगा। उसके बाद मैं बीएसपी में आया, बहुजन समाज पार्टी में, वहाँ से मैंने इलेक्शन भी लड़ा 2007 में।
फिर मैं आपका बजरंग दल में आया, बजरंग दल हिंदुस्तान पार्टी में आया, कांग्रेस का जिला अध्यक्ष रहा मैं। फिर आपका मैंने अभी हिंदू महासभा ज्वाइन करी है मैंने, जिसका स्टेट प्रेसिडेंट दिल्ली का। उसके बाद और भी संस्थाएं साथ जुड़ गया मैं। अभी मेरा लक्ष्य यही रहा, जो पहले भी मेरा लक्ष्य यही था, पहले भी मैं ये काम सेवा करता था, अब मुझे और सेवा का मौका मिल रहा है। और लास्ट टाइम मुझे ईश्वर करे, मेरे को ईश्वर मेरे पर हाथ रखे, आप सब भाइयों को प्यार मिले मुझे, मैं सेवा करता रहूँ।
सुना दर्शकों, नर सेवा नारायण सेवा में विश्वास रखते हैं विजय कुमार गौतम। ऐसे महान लोग अगर फ्रंट में आ जाएं, नेता बन जाएं, अधिकारी बन जाएं, इनको पद मिल जाएं, तो शायद हमारे देश का सुधार निश्चित है। कैमरा पर्सन ऋषिपाल चौधरी के साथ Ompal Prasad, GNN news Delhi. देश और दुनिया से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए GNN न्यूज़ और अब हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।